हलो फ्रेंट वेलकम टू माई चैनल नाशिम हेल्थ के और आज पिर आप लोग के सामने एक नए ट्रॉपिक लेकर सामिल हों आज जो बात होने वाले हैं बहुत ही यूज होने बाले टेबलेट के बारे में जिस टेबलेट का नाम है डॉक्सिनेट टेबलेट यह जो टेबलेट है बहुत ही डक्र द्वारा रिकूमेंट होता है और यह एक कॉमन दवा है लगबग सभी मेडिसिन इस्टोर पर मिल जाते हैं तो फ्रेंट वीडियो को शुरू करने से पहले एक बात कहना चाहूंगी अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या तो सब्सक्राइब कर लिजे और बेल आइकन प्रेस कर देना क्योंकि जब भी वीडियो को आपलोड करूं तो जल्द आप तक पहुचे और मेडिसिन चैनल है तो थोरा बहुत सबको जानकारी रखना चाहिए तो फ्रेंट वीडियो को आगे बराते है डॉक्सिनेट टेबलेट जो 30 टेबलेट का एक इस्टिप होता है इसके प्राइज लगबग 190 रुपीज होते है और इसे मनिस फर्मसिटिकल प्राइबेट लिमिटेद दोरा बना जाती है अब जान लेते हैं इसके अंदर क्या क्या होता है इसके अंदर डॉक्सिलामाइन 10MG, पाइरोडोक्षिन हा होता है यह एक एंटि हिस्टामिन दवा है जो एलर्जी रुकावट डालने का काम करता है तो प्रेंड आप जान लेते हैं इसके यूज के बारे में ज्यादा तर इसे डेलिवरी पैसेंट को बॉमेटिक, एलर्जी, हर्ट टाइम, मुल्ट्यूल्टी भाब होना और विटा पर इस टेबलेट को एजली यूज कर सकते हैं और पाइरोडोकसिन हाइडोकलुराइट भिटामिन B6 होता है जो जुररी मात्रा पर देता है अब जान लेते हैं इसे लेने का सही तरीका क्या है इसे आप दिन में दो या तीन बार ले सकते हैं खाना खाने के पहले जल के सात seven कर सकते है इसे लेने पर ऐसे भी कोई दिकत नहीं होता है पर इसे seven करने के बाद माथा पे चकल लगना जी घबराठ होना ऐसे फोरा बहुत दिकत हो सकता है अब जान लेते हैं कौन इसे नहीं ले सकता अगर किसी का किड़नी लिबार है ब्लाड प्रशार हो तो पहले डाक्टर के साथ बात करें फिर सेवन करें तो फ्रेंट आज के लिए इतना ही फिर नए वीडियो के साथ सामिल होंगे आपका दिन सुबह बाए